नमस्कार, मैं हूं साक्षी, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। D.El.Ed में registration की बढ़ी तिथि, Bihar में पशुपालकों को मिलेगी door step delivery, डाक विभाग की पत्र लेखन प्रतियोगिता जीतने पर मिलेंगे रुपए, अनुसूचित जाति के लिए आवासीय विद्यालय का संचालन, अनिल कुंबले ने आज ही के दिन रचा था इतिहास। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। D.El.Ed में registration की तिथि बढ़ी। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने D.El.Ed में एडमिशन लेने वाले छात्रों के लिए registration तिथि को बढ़ा दिया है। छात्र अब तेरह फरवरी तक registration कर सकते हैं। इससे पहले ये तिथि 24 जनवरी से 6 फरवरी तक के लिए निर्धारित थी। वहीं बोर्ड ने कहा है कि सभी संस्थानों को छात्रों की संख्या के आधार पर पंजीयन शुल्क का भुगतान करना होगा। सभी संस्थान सीट के आधार पर छात्रों का नामांकन लेंगे। संस्थान वैध या सही छात्रों का ही एडमिशन ले सकेंगे। इसमें प्रथम, द्वितीय या फिर तृतीय स्पॉट में एडमिशन होगा। वहीं किसी भी प्रकार की गलती होने पर कोई सुधार का मौका नहीं मिलेगा। Bihar में छह जिलों में मैट्रिक के परीक्षा केंद्र में हुआ बदलाव। Bihar बोर्ड ने छह जिलों में मैट्रिक के परीक्षा केंद्र में बदलाव किया है। इसके अंतर्गत भोजपुर, सिवान, मुंगेर, बेगूसराय, मधेपुरा और गोपालगंज में 35 एग्जाम सेंटर में बदलाव हुआ। इन जिलों के परीक्षार्थियों के लिए नया एडमिट कार्ड भी जारी हो गया है। वहीं पहले से जारी एडमिट कार्ड को रद्द किया गया। बोर्ड ने कहा है कि ऐसे केंद्रों के विद्यार्थी को अपने स्कूल में जाकर नया एडमिट कार्ड लेना होगा। कार्ड को हस्ताक्षर और मुहर के साथ ही प्राप्त करना है। वहीं प्रधानाध्यापकों को बच्चों को सही समय पर निर्देश देने का आदेश है। इसका कारण है कि बच्चों को संशोधित एडमिट कार्ड की जानकारी मिल सके। इधर बच्चे सही समय पर उपस्थित होकर परीक्षा दें, इसे लेकर जिला शिक्षा पदाधिकारी को भी आदेश दिया गया है। आपको बता दें कि 15 फरवरी से मैट्रिक की परीक्षा शुरू होगी। Bagaha mid day meal मामले में Headmaster और रसोईया पर गिरी गाज। बगहा में मिड डे मील खाने से 100 से अधिक बच्चे बीमार हुए थे। इस मामले में भैरवगंज उत्क्रमित मध्य विद्यालय टोला परसोनी के Headmaster को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया। इस संबंध में डीएम ने डीईओ को आदेश जारी किया है। इनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई करने का भी आदेश है। वहीं स्कूल के रसोईया को भी हटा दिया गया है। इस मामले में जिलाधिकारी दिनेश कुमार राय ने जिला शिक्षा पदाधिकारी के नेतृत्व में टीम का गठन किया। इस टीम की जांच रिपोर्ट में लापरवाही की बात सामने आई। आपको बता दें कि बीते दिनों बगहा में मिड डे मील खाने से बच्चों की तबीयत बिगड़ गई थी। हालांकि इलाज के बाद सभी बच्चे फिलहाल ठीक है। डाक विभाग की पत्र लेखन प्रतियोगिता जीतने पर मिलेंगे रुपए।
Bihar में डाक विभाग ने पत्र लेखन प्रतियोगिता का आयोजन किया है। यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन अंतर्राष्ट्रीय पत्र लेखन प्रतियोगिता का आयोजन उनतीस फरवरी को होगा। इसमें भाग लेकर बेहतरीन लेखनी के जरिए पचास हजार रुपए तक का इनाम जीता जा सकता है। मालूम हो कि नौ से पंद्रह साल के बच्चे इसमें हिस्सा ले सकते हैं। प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए तेईस फरवरी तक संबंधित प्रभाग के जरिए आवेदन करना होगा। इसमें अंग्रेजी या भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में सूचीबद्ध किसी भी भाषा में पत्र लिख सकते हैं। सर्किल स्तर पर प्रतियोगिता में प्रथम स्थान पाने पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम मिलेगा। वहीं दूसरा स्थान पाने पर दस हजार और तीसरे स्थान पर पाँच हजार का इनाम है। सभी को प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। वहीं राष्ट्रीय स्तर पर भी ये प्रतियोगिता होने वाली है। Jamui में तालाब की खुदाई के दौरान निकली दुर्लभ मूर्तियां। Bihar के Jamui जिले के सिकंदरा प्रखंड के सिझौरी गांव में तालाब की खुदाई के दौरान भगवान सूर्य की दुर्लभ प्राचीन मूर्तियां निकली है। इसे देखने के लिए आसपास के लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई। बताया जाता है कि मिट्टी की जरूरत के लिए तालाब की खुदाई की जा रही थी। इस दौरान करीब तीन फीट ऊंची मूर्ति निकली। इसके बाद बीडीओ अमित कुमार, सीओ कृष्ण कुमार और पुलिस प्रशासन की टीम ने मूर्ति का अवलोकन किया है। शोध अधिकारी को भी इस मामले की जानकारी दी गई। बताया जाता है कि शोध व प्रशासन के अधिकारी मूर्ति को म्यूजियम में ले जाने की बात कर रहे हैं। हालांकि ग्रामीण इस बात का विरोध कर रहे हैं। BPSC और नियोजित शिक्षकों के वेतन की जानकारी आई सामने। BPSC और नियोजित शिक्षकों के वेतन की जानकारी सामने आई है। शिक्षा विभाग ने इस संबंध में पत्र जारी किया है। मालूम हो कि पिछले तीन महीने में दो लाख से अधिक नए शिक्षकों की Bihar में बहाली हुई है। वहीं चार लाख नियोजित शिक्षक भी स्कूलों में पढ़ा रहे हैं। शिक्षा विभाग ने सात फरवरी तक इनके वेतन भुगतान का आदेश दिया है। इस आदेश में कहा गया है कि शिक्षकों के वेतन में विलंब होना बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। लापरवाही करने पर पदाधिकारी के खिलाफ कठोर अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। मालूम हो कि बड़ी तादाद में राज्य में शिक्षकों की बहाली हो रही है। Sitamarhi police ने छब्बीस lakh Nepali व भारतीय नकली नोट को किया बरामद। Bihar के सीतामढ़ी जिले की पुपरी थाना पुलिस ने नकली नोट के कारोबारी गिरोह का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई की है। एसपी के आदेश पर पुलिस टीम ने तीन लोगों को हिरासत में लिया है। पुलिस ने छापेमारी कर जाली नोट और कागजात बरामद किए हैं। इसके साथ ही बोलेरो को भी जब्त कर लिया गया है। वहीं छापेमारी की भनक लगते ही जालसाज आलोक फरार हो गया। उसके घर में ही नकली नोट का कारोबार चल रहा था। आपको बता दें कि इस छापेमारी के दौरान आठ लाख साठ हजार नेपाली जाली करेंसी और अठारह लाख तीन हजार भारतीय जाली करेंसी बरामद हुई। पुलिस फरार अपराधी की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है।
Bihar में पशुपालकों को मिलेगी डोर स्टेप डिलीवरी सेवा। Bihar में पशुपालकों को अब दरवाजे पर कई सुविधाएं उपलब्ध होगी। पशुपालकों की मदद के लिए सरकार 207 एनिमल एम्बुलेटरी वैन और 8 animal lifting and carrying vehicle खरीदेगी और इसके अलावा सात निश्चय योजना के तहत सरकार 2 से 7 एनिमल एम्बुलेटरी वैन और खरीदेगी। राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में इस प्रस्ताव को स्वीकृति दी गई है और इसके बाद बेहतर पशु स्वास्थ्य प्रबंधन के लिए सेवाएं बहाल हो जाएगी। इसके लिए आधारभूत संरचना एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए खर्च होंगे। मालूम हो कि इस योजना के अंतर्गत कॉल सेंटर का निर्माण किया जाएगा। इसके साथ ही ऐप भी विकसित किया जाएगा। अनुसूचित जाति के लिए आवासीय विद्यालय का संचालन। Bihar में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति वर्ग के छात्र छात्राओं के शैक्षणिक और सामाजिक विकास के लिए सभी जिलों में भीमराव अंबेडकर आवासीय विद्यालय का संचालन किया जा रहा है। इसकी संख्या सतासी है। यहाँ कक्षा एक से बारहवीं तक की कक्षा का संचालन होता है। इसमें कक्षा एक से छह में एडमिशन का प्रावधान है। इसके लिए किसी भी प्रकार का खर्च नहीं होता है। आपको बता दें कि यहाँ मुफ्त में खाना, नाश्ता और आवासीय सुविधाएं मिलती है। विशेष जानकारी के लिए संबंधित जिला के जिला अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण कार्यालय से संपर्क संभव है। Bihar में लाखों बच्चे पढ़ाई में कमजोर। Bihar में मिशन दक्ष के तहत कमजोर बच्चों के लिए कक्षा का संचालन होता है। इसमें 25 लाख बच्चों को पढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित था। पहले चरण में 16 लाख से अधिक बच्चों की पहचान हुई और इसमें आठवीं तक के ऐसे बच्चे हैं जो जोड़ घटाव में भी सक्षम नहीं थे, लेकिन अब इनकी संख्या में और ज्यादा बढ़ोतरी हुई है। ऐसे बच्चों की संख्या 35 लाख तक पहुंच चुकी है। इन बच्चों को अलग से नामांकन कराया जाएगा। आपको बता दें कि ऐसे बच्चों को 4-5 के समूह में पढ़ाने का आदेश है। इसके साथ ही ये अनुमति दी गई है कि एक समूह में 7 से 8 बच्चों को रखा जा सकता है। इंटर परीक्षा के पांचवें दिन 22 परीक्षार्थी निष्कासित। Bihar बोर्ड इंटर परीक्षा का आज छठा दिन है। इसमें पहली पाली में हिंदी और दूसरी पाली में इतिहास का पेपर निर्धारित है। पांचवें दिन 22 परीक्षार्थी कदाचार करते पकड़े गए। इसके अलावा 4 फर्जी परीक्षार्थी दूसरे की जगह परीक्षा दे रहे थे। भोजपुर, जहानाबाद, Jamui और गया में एक एक परीक्षार्थी दूसरे की जगह परीक्षा में शामिल हुए। आपको बता दें कि 1523 केंद्रों पर इंटर का एग्जाम संचालित हो रहा है। वहीं पटना जिले में 78 केंद्रों पर परीक्षा ली जा रही है। पहली पाली में सुबह 9 बजे से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक परीक्षा चलती है, तो दूसरी पाली में 2 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक परीक्षा होती है। परीक्षा शुरू होने के 30 मिनट पहले ही परीक्षा केंद्रों पर पहुंचना जरूरी है।
Bihar के राज्यपाल ने निजी विश्वविद्यालय को दिया निर्देश। Bihar के राज्यपाल सह कुलाधिपति राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने राज्य के निजी विश्वविद्यालयों को आदेश दिया है। इनका आदेश है कि राज्य के निजी विश्वविद्यालय छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दे। इन्होंने इसके लिए विश्वविद्यालय के कुलपतियों के साथ बैठक की। इसके जरिए वहां के शिक्षकों, विद्यार्थियों की संख्या, पढ़ाए जाने वाले विषय और आधारभूत संरचना आदि की जानकारी ली। राज्यपाल ने कहा है कि राज्य के निजी विश्वविद्यालय का भी शिक्षा के क्षेत्र में योगदान है, इसलिए सभी को मिलकर काम करना है। विश्वविद्यालय को गांव में गरीब बच्चों के शिक्षा के लिए प्रयास करना चाहिए। राज्यपाल ने बच्चों को एनसीसी और एनएसएस से जोड़ने की भी सलाह दी है। Bihar में सिर्फ इकतीस प्रतिशत बच्चों को मिलता है गोल्डन आवर में मां का दूध। Bihar में सिर्फ इकतीस प्रतिशत बच्चों को ही गोल्डन आवर में मां का दूध नसीब हो पाता है। लगभग सत्तर प्रतिशत बच्चे पहले दो घंटे में स्तनपान से वंचित रह जाते हैं। एनएफएसएस चार में तैंतीस प्रतिशत बच्चों को गोल्डन आवर में मां का दूध मिल पाता है, लेकिन पिछले सर्वे की तुलना में इसमें गिरावट दर्ज हुई है। वहीं राष्ट्रीय स्तर पर यह आंकड़ा इकतालीस प्रतिशत का है। शहरी क्षेत्र में जहां यह आंकड़ा पैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत का है, तो ग्रामीण क्षेत्रों में यह आंकड़ा तीस दशमलव पाँच प्रतिशत दर्ज है। इधर छह महीने तक सिर्फ मां का दूध पिलाने के आंकड़े में सकारात्मक बढ़ोतरी हुई है। आपको बता दें कि पहले यह आंकड़ा तिरपन दशमलव तीन प्रतिशत का था, जो बढ़कर अंठावन दशमलव नौ प्रतिशत हो चुका है। वहीं डब्ल्यू एच ओ के अनुसार पहले छह महीने तक बच्चों को सिर्फ मां का दूध पिलाने से दो साल तक के बच्चों की होने वाली मौतों में तेरह दशमलव आठ प्रतिशत की कमी आ सकती है। प्रधानमंत्री मोदी से मिलने दिल्ली रवाना हुए सीएम नीतीश कुमार। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने के लिए दिल्ली रवाना हो चुके हैं। Bihar में NDA की सरकार के गठन के बाद ये पीएम मोदी और सीएम नीतीश कुमार की पहली मुलाकात है और इसके बाद गुरुवार को सीएम वापस Bihar लौट जाएंगे। पीएम के अलावा नीतीश कुमार केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात करेंगे। इस मीटिंग को बेहद अहम माना जा रहा है। दोनों नेताओं के बीच कैबिनेट को लेकर चर्चा की जा सकती है। माना जा रहा है कि पीएम के सामने नीतीश कुमार Bihar से जुड़ी अहम मांगों को रखेंगे। इधर जनता दल यूनाइटेड के महासचिव केसी त्यागी ने कहा है कि ब, ये बस एक शिष्टाचार मुलाकात है। आपको बता दें कि इससे पहले उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा ने पीएम मोदी से मुलाकात की थी। अनिल कुंबले ने आज ही के दिन रचा था इतिहास। भारतीय गेंदबाज अनिल कुंबले ने आज ही के दिन पच्चीस साल पहले इतिहास रचा था। उसके बाद आज तक उनका रिकॉर्ड कोई भी नहीं तोड़ पाया है। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ दस विकेट झटक कर इतिहास रचा था। ये क्रिकेट के इतिहास में ऐसा करने वाले दूसरे गेंदबाज बने थे। इनसे पहले इंग्लैंड के ऑफ स्पिनर जिम लेनर ने साल 1956 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 10 विकेट लेने का कारनामा कर दिखाया था। वहीं अनिल कुंबले ने मैच में बड़ा रिकॉर्ड बनाया। उन्होंने फिरोज शाह कोटला दिल्ली में ये मैच खेला था। इस दौरान पाकिस्तान की टीम भारत के दौरे पर आई थी। इस मैच में भारत ने पाकिस्तान को 420 रनों का टारगेट दिया और इसके बाद अनिल कुंबले ने पाकिस्तान की टीम को 207 रनों पर ही समेट दिया था। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है शिवनंदन कुमार, प्रमीत कुमार सिंह, मुंशी साहू, राज किशोर महतो, रवि कुमार राम, मनराज सिंह, संघर्ष कुमार, सोमनाथ, नीरज कुमार, कृष्णा यादव, मोहम्मद शकीर हुसैन, महेश्वर कुमार, रजनीत मिश्रा, इंद्रदेव कुमार, अहमद, पवन कुमार बैठा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, मौसम बदलने के बाद आपके क्षेत्र में ठंड में बढ़ोतरी हुई है या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।